हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? लव फॉर Gardening में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। तो हमारा आज का जो टॉपिक है वो है करी लीफ के बारे में। करी लीफ के प्लांट की या फिर जिसको हम मीठी नीम भी कहते हैं, उसकी केयर कैसे करते हैं, उसको fertilizer कौन सा देते हैं और अगर उस पेड़ पे कोई बीमारी लग गई है, कोई डिजीज़ है तो उसको कैसे हटाया जा सकता है, तो उसी टॉपिक पे बात करने वाले हैं हम। तो अगर आपके पास मीठी नीम का पेड़ है या करी लीफ का प्लांट है तो आप लोगों के प्लांट में भी छोटी-छोटी सी ग्रोथ स्टार्ट हो गई होगी। ये देखिए मेरी भी प्लांट में स्टार्ट हो गई है। तो अब ये सही समय है अपने प्लांट को थोड़ा सा केयर करने का। तो जिन जिन ने भी मीठी नीम का पेड़ लगा रखा है वो लोग समझ रहे होंगे कि ये दो महीने विंटर में उनकी कोई ग्रोथ नहीं हुई थी। तो मेरे भी प्लांट में कोई ग्रोथ नहीं थी, तो इसीलिए मैंने उनकी सॉइल में थोड़े से जो ये आप देख रहे हैं ना, ये लहसुन की कलियाँ मैंने लगा दी थी। तो अब मैं इन सब चीज़ों को रिमूव कर लेती हूँ क्योंकि अब मेरे प्लांट के ग्रो का टाइम हो गया है और अब मेरे प्लांट का जो fertilizer है वो सिर्फ मेरे प्लांट को मिलना चाहिए, किसी और को नहीं। तो इसलिए ये जितनी भी अनवांटेड चीज़ें हैं ये सब मैं अपने प्लांट से रिमूव कर रही हूँ। सॉइल से सारी निकाल ले रही हूँ। ये लहसुन की कलियाँ हैं तो ये मैं फेंकूंगी नहीं, इनको मैं यूज़ में ले लूँगी, लेकिन जो एक्स्ट्रा घास फूस इसमें लग गई है उसको मैं रिमूव कर दूँगी। और अच्छे से इसकी गुड़ाई भी करना बहुत ज़रूरी है। दरअसल दो महीने से मैंने अपने प्लांट की मिट्टी में कोई भी गुड़ाई, कोई भी खाद कुछ नहीं किया था, सिर्फ इनमें मैंने लहसुन की कलियां लगा दी थी और मैंने कुछ भी नहीं किया था। तो काफ़ी कलियां तो मैंने निकाल ली हैं, दो चार बची थी तो मैंने उनको भी अब रिमूव कर दिया है। तो इस प्लांट के जो सॉइल है उसको हम अच्छे से गुड़ाई कर लेंगे। गुड़ाई करना बहुत ज़रूरी है क्योंकि इतने दिनों से हमारा प्लांट डोरमेंसी में था, तो अब उसकी रूट को भी थोड़ा सा एयर मिलेगी, फ्रेश एयर मिलेगी और जो हमारे सॉइल में ऊपर फंगस वगैरह लग जाती है वो भी रिमूव हो जाएगी। इसलिए गुड़ाई करना बहुत ज़रूरी है। आप नीम की करी के प्लांट की महीने में एक बार या पंद्रह दिन में, अगर टाइम थोड़ा है आपके पास तो पंद्रह दिन में भी में एक बार ज़रूर करें। गुड़ाई हमारे प्लांट के लिए बहुत अच्छी होती है। और जितना भी अनवांटेड कुछ ग्रास है या कुछ भी है उसको आप तुरंत हटा दें। अगर कोई कंकड़ पत्थर मिलता है तो उसको भी रिमूव कर दें, ये बहुत ज़रूरी है। और जो हमारी सॉइल में बड़े-बड़े जो वो रहते हैं ना कंकड़ टाइप के, उनको फोड़ लें। अगर वो फूट जाते हैं तो ठीक है, और अगर नहीं फूटते हैं तो उनको हटा दें, इसका मतलब कि वो सॉफ्ट नहीं होंगे। ये देखिए मेरे जो गमले में एक प्लास्टिक का टुकड़ा भी पड़ा है, तो इस तरह का अगर आपको कहीं मिले तो उसको तुरंत हटा दीजिएगा। देखिए सॉइल किस तरह की होनी चाहिए, मुट्ठी बांधा तो सॉइल बंध गई और हल्का सा हाथ से फोड़ा तो तुरंत खुल के भुरभुरी सी हो गई। हमारे जो प्लांट में जो सॉइल होती है वो इसी तरीके से होनी चाहिए। तो चलिए मेरे प्लांट में एक डिजीज़ लगी है, मैं आप लोगों को दिखाती हूँ और उसका कैसे उपचार करना है उसके बारे में भी बात कर लेती हूँ। तो चलिए पहले मैं आपको दिखा दूँ कि वो बीमारी क्या है। ये एक डिजीज़ होती है जो अक्सर नीम के प्लांट में, जो मीठी नीम का प्लांट होता है उसमें देखने को मिल जाती है। ये छोटे-छोटे से ना, जैसे ये फंगस टाइप के होते हैं जो प्लांट को चारों तरफ से कवर कर लेते हैं। जैसे वो हो गया हो, पिंपल हो गया हो प्लांट को <laughs> कुछ ही ऐसी टाइप का होता है और ये पूरे प्लांट को कवर कर लेता है। तो इसको कैसे रिमूव करना है, चलिए उसके बारे में अब हम बात कर लेते हैं। तो ये जो आप दिए में देख रहे हैं येलो कलर का, ये है हल्दी। तो हल्दी में मैंने थोड़ा सा पानी डाल लिया है और इस पानी को अब मुझे अपने हल्दी में अच्छे से मिक्स कर लेना है। मिक्स करने से क्या होगा ना कि हमारा हल्दी थोड़ा सा लिक्विड टाइप वे में हो जाएगा, तो फिर प्लांट में लगाने में आसानी रहेगी। थोड़ा पानी कम पड़ गया था तो मैंने और पानी ले लिया है। अब ये मैंने कॉटन में पूरी हल्दी को डिप कर दिया है और अब देखिए मैं किस तरीके से अपने प्लांट में इसको लगाने वाली हूँ। देखिए हल्के हल्के हाथों से ही करिएगा, बहुत ज़ोर मत डालिएगा। और जितना भी आपने ये हल्दी वाला लिक्विड लिया है उसको कॉटन की हेल्प से अपने पूरे प्लांट पे, जहाँ भी आपको फंगस दिख रहा है ये वाला, पूरे प्लांट पे अच्छे से कोट कर देना है। जैसे हम लोग दीवार की पेंट करते हैं ना, उसी तरीके से पूरा हल्दी को पेंट कर देना है जहाँ जहाँ पे भी ये फंगस आपको दिखाई दे रहा है। ये ऐसे तो कुछ खास नुकसान नहीं पहुंचाता है, पर धीरे धीरे ही प्लांट को पूरा ख़राब कर देता है। लेकिन अगर आप स्टार्टिंग में इसकी स्टॉप कर देंगे फिर ये आपके प्लांट को बहुत नुकसान नहीं पहुंचा पाएगा। लेकिन अगर आप इसकी केयर नहीं करेंगे, इग्नोर करते चले जाएंगे, तो फिर ये पूरा प्लांट आपका सूख जाएगा। तो इसीलिए आपको इसका विशेष ध्यान रखना है। मेरे प्लांट में काफ़ी ज़्यादा हो गया है, तो अब मैंने इतने दिनों से इसको देखा नहीं, और जब मैंने देखा तो मैंने सोचा कि चलो अब इसको थोड़ा सा रिमूव करके इस अपने प्लांट की थोड़ी केयर की जाए। तो मैंने सोचा आप लोगों के साथ भी इस वीडियो को शेयर किया जाए। तो देखिए मैंने अच्छे तरीके से पूरे प्लांट में इस हल्दी को कवर कर दिया है अपने जो ब्रांच की स्टेम है। और आप इस चीज़ का ध्यान रखिएगा कि इसको लगाने के बाद ना इसको कम से कम पाँच से दस मिनट तक के लिए इसको ऐसे छोड़ दीजिएगा। उसके बाद अभी एक स्टॉप स्टेप और करना है, चलिए मैं उसके बारे में भी आपसे बात कर लेती हूँ। तो जब मैंने इसको चारों तरफ से कवर कर दिया है अच्छे से हल्दी से, तो अब मुझे क्या करना है, इसमें ना जैसे जो बहुत ज़्यादा पुरानी लीव्स थी प्लांट में, उसको भी रिमूव कर देना चाहिए। उससे क्या होगा ना कि ये जो लीव्स हैं ना तो ये कुछ काम की हैं हमारे प्लांट के लिए, और उसके बाद एनर्जी हमारे प्लांट का ये पूरा ले रही हैं। तो इसलिए अब हमें इन्हें हटा देना है ताकि जो हमारे प्लांट में न्यू ग्रोथ हो रही है स्टार्ट, उसको थोड़ा सा ज़्यादा एनर्जी मिलेगी तो वो ज़्यादा तेज़ी से ग्रो करेगा। तो इसीलिए देखिए जो न्यू ब्रांचेज हैं या लीव्स हैं उनको मैंने नहीं टच किया है, पर जो पुरानी लीव्स थी उन सभी को मैंने हटा दिया है। मेरे प्लांट में देखिए दो ब्रांच हैं। ये मैंने जब मेरा प्लांट छोटा सा था ना तो मैंने उसको नीचे से काट दिया था, जो ऊपर टॉप होता है ना, ऊपर टॉप वाला पोर्शन, उसको मैंने काट दिया था। तो देखिए दो ब्रांच निकल के आई हैं। तो अगर आपको अपने करी लीव को बूशी करना है ना तो आप थोड़ा सा जब छोटा रहे तभी उसको काट दीजिए, तो बहुत अच्छे से बूशी हो जाएगा। अब देखिए ये मैंने क्या किया, ये मुझे पाँच से दस मिनट हो गया था हल्दी को लगाए हुए। अब मैंने एक पुराना ब्रश मेरे पास पड़ा था, उसी ब्रश से मैं हल्के ही हाथों से बहुत प्रेशर मत डालिएगा, मैं बार बार आपसे कह रही हूँ। हल्के ही हाथों से ब्रश को पूरे जगह पे जहाँ जहाँ भी आपने हल्दी को लगाया था रब करना है और बहुत हल्के हाथों से करके और हल्के हल्के हाथों से करके पूरे प्लांट पे आपको रब करते चले जाना। इससे क्या होगा, जैसे अभी हमने हल्दी लगाई थी अपने प्लांट में और उसको 10 मिनट के लिए छोड़ दिया था, तो क्या हो गया ना कि अब वो थोड़ा सा फूल गया होगा जो भी ये डिजीज़ है हमारे प्लांट में, और जब हम उसे ब्रश से ना रगड़ेंगे तो वो धीरे धीरे अपने आप ही छूट जाएगा। जैसे अगर आपके प्लांट में बहुत ज़्यादा बीमारी है इस चीज़ की तो तो ये 2 से 3 बार आपको करना पड़ेगा, और अगर हल्की फुल्की बीमारी है तो एक बार में ही ठीक हो जाएगा। मेरे प्लांट में थोड़ी ज़्यादा हो गई है तो मुझे लग रहा है कि मुझे इसको एक बार और करना पड़ेगा। बाकी अगर हल्का फुल्का है किसी के प्लांट में तो वो एक बार में ही ठीक हो जाएगा। और इसको लगाने के बाद ना अगर आप अपने नेल से भी इसको छुड़ाएंगे तो ये बहुत ईजिली छूट जाएगा, क्योंकि ये फूल चुका होता है तब तक और आसानी से छूट जाता है। पर मैं नेल से नहीं छुड़ा रही हूँ, मैं ब्रश से छुड़ा रही हूँ, क्योंकि ये भाई कुछ भी हो तो एक फंगस है तो मैं अपने हाथ नहीं टच करना चाह रही थी, इसीलिए मैंने ब्रश की हेल्प ली है। अगर आप कंफर्टेबल हैं तो आप अपने नेल से भी इसको हटा सकते हैं। ये देखिए अच्छे से मैंने पूरे प्लांट पे ब्रश चला दिया है। और अगर आपकी छोटी मोटी न्यू ग्रोथ डिस्टर्ब भी होती है तो आप उसके लिए टेंशन मत लीजिएगा, न्यू ग्रोथ है वो अभी डिस्टर्ब हुई है फिर ठीक हो जाएगी। तो अब चलिए क्या करना है, अब ये जो स्टेप है ये बहुत ज़रूरी है। अब मैंने इसमें बॉटल में, स्प्रे बॉटल है ये, इसमें मैंने पानी लिया है और ये एक नॉर्मल वाटर है, कोई मैंने इसमें कुछ मिक्स नहीं किया है। इसको क्या करना है चलिए मैं आपको दिखा देती हूँ। इसको स्प्रे करना है जहाँ जहाँ पे भी हमने अभी ब्रश चलाया था। इससे क्या होगा कि जितना भी जो चिपका हुआ था ना ब्रश चलाने से वो छूट गया है, लेकिन जब तक हम उस पर वाटर नहीं डालेंगे ना तब तक वो चिपका रहेगा हमारे प्लांट पे, प्लांट पे से वो बीमारी हमारे हटेगी नहीं। तो इसीलिए हल्के हल्के हाथों से, देखिए मैं किसने हल्के हाथों से कर रही हूँ, ऐसे ही आपको पानी का प्रेशर डालना है और हल्के हल्के हाथों से पूरी स्टेम को धो देना है। धोने से वो सारा फंगस, सारी बीमारी हमारे प्लांट की धुल जाएगी और वो नीचे सॉइल में चली जाएगी। अभी आगे और भी बहुत ज़रूरी स्टेप्स हैं तो आप वीडियो स्किप मत करिएगा, नहीं तो आपको जानकारी पूरी नहीं मिल पाएगी और आधी अधूरी जानकारी बहुत ख़तरनाक होती है। तो इसी तरह देखिए मैंने अपने पूरे स्टेम को नहला दिया है और नहलाने से क्या हो गया है, सारा जितना भी इसमें फंगस लगा था वो सब धुल चुका है अच्छे से। अब इसके बाद क्या करना है, क्योंकि ये जो सारी गंदगी डिजीज़ थी हमारे प्लांट की, ये देखिए काफ़ी हद तक आप लोगों को देखने से महसूस हो रहा होगा कि काफ़ी हद तक वो बीमारी मेरे प्लांट से निकल गई है। अभी क्योंकि बहुत ज़्यादा हो गया था मेरे प्लांट पे तो मुझे एक बार और करना पड़ेगा और उसके बाद ये एकदम मेरे प्लांट से गायब हो जाएगी। तो चलिए अब जो दूसरा स्टेप है उसकी बात कर लेते हैं। ये बहुत ज़रूरी है, इसको भी करिएगा ज़रूर, क्योंकि हमने सारी गंदगी जब धोई अपने प्लांट की तो वो नीचे नीचे हमारे सॉइल में ही आके गिरी है।
तो इसीलिए ऊपर की एक लेयर बहुत अंदर तक नहीं, लगभग आधा इंच की लेयर मिट्टी की जो है वो हटा दीजिए, उसको फेंक दीजिए, उसको फिर यूज़ मत करिएगा। उसके बाद देखिए मैंने फिर से गुड़ाई की है अपने प्लांट के सॉइल की। और इसको गुड़ाई करने के बाद क्या करना है, जितनी भी सॉइल है उसको सिर्फ अपने स्टेम के पास ले आना है और अपने गमले में ना हमें चारों तरफ एक रिंग सी बना लेनी है। अब हम जो fertilizer देंगे वो इसी रिंग में देंगे। देखिए गुड़ाई करने से मुझे एक फ़ायदा भी हो गया, मेरे प्लांट में अभी भी छोटी छोटी रूट जो मैंने लहसुन की कली लगाई थी उसकी थी, तो उसको मैंने तुरंत रिमूव कर दिया है। अब कोई भी एक्स्ट्रा ग्रोथ मुझे मेरे प्लांट के लिए नहीं चाहिए, मुझे सिर्फ और सिर्फ अपने नीम के प्लांट की ही ग्रोथ करनी है। तो ये देखिए मैंने इसमें डालने के लिए गोबर की खाद ली है जो कि एक बाउल भर के है, और ये गोबर की डेढ़ साल पुरानी खाद है, फ्रेश खाद मत लीजिएगा। उसके बाद मैंने इसमें जो डाला है इसे कहते हैं नीम की खली, और नीम की खली से हमारे प्लांट में अब कोई बीमारी, कोई कीड़ा, कोई फंगस नहीं लगेगा। तो ये मैंने दो चम्मच नीम की खली ले ली है और अब हम नीम की खली और अपने गोबर की खाद को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर आपके पास गोबर की खाद नहीं है तो आप यहाँ पे वर्मी कंपोस्ट का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि नीम की, ये मीठी नीम या करी लीव हम इसको अपने खाने में यूज़ करते हैं, तो इसमें मैं कोई भी केमिकल fertilizer नहीं डालती। वैसे भी मैं अपने किसी भी प्लांट में की सॉइल में कभी भी कोई केमिकल fertilizer नहीं डालती हूँ। तो अब इसको जो fertilizer को हमने रेडी किया है चारों तरफ अपने सॉइल में मिक्स कर देना है। देखिए जो रिंग मैंने बनाई थी मैं उसी रिंग में डाल रही हूँ, मैं स्टेम के पास अपने fertilizer को नहीं डाल रही हूँ। तो इसी तरह आपको भी करना है, fertilizer को किनारे किनारे डाल के और फिर उसके बाद जो रिंग में हमने स्पेस दे दिया था ना उसी में फिल कर देना है और उसके बाद सारे fertilizer को सॉइल से कवर कर देना है। कवर करना बहुत ज़रूरी है, इसका भी आप ध्यान रखिएगा। कवर करने से हमारा जो fertilizer होता है वो अंदर चला जाता है और जब हम पानी देते हैं तो धीरे धीरे डिकम्पोज होके हमारे प्लांट को मिल जाता है। इसको एक चीज़ और है, देखिए मैंने इसमें वाटर कर दिया है। वाटर के साथ एक चीज़ मैं और ज़रूर बताना चाहूँगी आपको कि आप इसमें ना सीवीड एक्सट्रैक्ट का fertilizer भी डाल सकते हैं, क्योंकि वो बहुत अच्छा होता है प्लांट के लिए। चलिए मैं आपको दिखा देती हूँ। ये देखिए, ये है सीवीड एक्सट्रैक्ट, ये लिक्विड फॉर्म में है मेरे पास। तो मैं इसको किस तरह यूज़ करती हूँ अपने प्लांट्स में, इससे रिलेटेड मैंने एक वीडियो बनाई है, तो मैं आई बटन पे लिंक डाल दूँगी, आप लोग ज़रूर देखिएगा, आपको पता चल जाएगा। महीने में एक बार ये fertilizer अपने प्लांट को ज़रूर दीजिएगा, और अगर आप दे, अगर बहुत ज़्यादा ज़रूरी है तो दो बार, बस इससे ज़्यादा मत दीजिएगा, नहीं तो फिर नुकसान पहुंचाएगा। तो देखिए मेरा प्लांट एकदम रेडी है और अब जैसे इसकी ग्रोथ होगी मैं आप लोगों के साथ ज़रूर शेयर करूंगी। तो कैसा लगा आपको मेरा ये वीडियो ज़रूर बताइएगा। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया है तो like my video, subscribe my channel. मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।